हेलो दोस्तों, कैसे आप लोग? अच्छे ही होंगे। स्वागत है आपका हमारे YouTube channel E-Learning With Durgesh में। आज से हम लोग विश्व भूगोल पढ़ेंगे और ये जो विश्व भूगोल का अध्याय है ये सभी भर्ती परीक्षाओं के लिए सबसे ज़्यादा महत्वपूर्ण है। खासकर NCERT पैटर्न की जब बात आती है तो ये सबसे ज़्यादा महत्वपूर्ण हो जाता है। और यहाँ पे जो हम लोग विश्व भूगोल आज से पढ़ने जा रहे हैं वो पूरी तरीके से NCERT पैटर्न पर ही पढ़ेंगे। देख रहे हैं विश्व भूगोल NCERT, और ये क्लास नोट्स है और इस क्लास नोट्स के तहत हम लोग पढ़ेंगे और ये प्रयास करेंगे कि कभी भी किसी भर्ती परीक्षा में यहाँ से आपके प्रश्न कभी गलत ना होने पाए। तो हम उम्मीद करते हैं कि आप लोग भी साथ रहेंगे। अगर तो चलिए शुरू करते हैं। आज से पहला टॉपिक हमारे और आपके बीच आ चुका है और आपको दिखाई भी दे रहा होगा, जिसका नाम है सौरमंडल। क्या है? सौरमंडल। तो हम आपको तो दिखाते रहे, लेकिन बाद में जब हम इसकी व्याख्या करेंगे तो हम अन्य महत्वपूर्ण तथ्यों को लेकर हम बात करेंगे। तो जो सबसे पहले अगर हम यहाँ पे देखें, यहाँ पे आपके लिए एक छोटा सा शब्दावली आया है जिसका नाम है सौरमंडल। तो प्रश्न उठता है सौरमंडल किसे कहते हैं? इसे अंग्रेजी में हम सोलर सिस्टम कहते हैं। देखिए, क्योंकि NCERT डेटा है, हमें NCERT के आधार पर ही पढ़ना है, तब भी हम ये प्रयास करेंगे कि आपको अन्य महत्वपूर्ण चीज़ों को बता दिया जाए। ये हो जाता है आपका सोलर सिस्टम, जिसे हम सौरमंडल कहते हैं। हमारे सौरमंडल में कुल आठ ग्रह हैं। हमारे सौरमंडल में कुल कितने ग्रह हैं? आठ ग्रह हैं और अनेक उपग्रह हैं, ये तो आपको पता ही है। अब ये प्रश्न उठता है कि सौरमंडल का जनक किसे कहते हैं? तो याद रखिएगा, निहारिका को सौरमंडल का जनक कहते हैं। लिखते चलिएगा साथ में, निहारिका को सौरमंडल का जनक कहते हैं। क्या कहते हैं? निहारिका को सौरमंडल का जनक कहा जाता है। और अगर हम सौरमंडल की बात करें तो जो सौरमंडल हमारा है उसमें सूर्य जो तारा है उसके साथ साथ आठ ग्रह हैं। सूर्य के साथ क्या है? आठ ग्रह हैं। क्या है? आठ ग्रह। सौर यहाँ पे दिखा साफ साफ दिख रहा है, सौर शब्द का अर्थ है सूर्य से संबंधित, इसलिए सूर्य के चारों और जो उसका परिवार है उसे हम सौरमंडल कहते हैं, इसे सोलर सिस्टम कहते हैं। इसका जो मुखिया है वो सूरज है, सूर्य है। सौरमंडल से संबंधित ग्रहों को, उपग्रहों को परिभाषित करने के साथ साथ उनकी मान्यता देने का काम अंतर्राष्ट्रीय खगोल संघ, अंतर्राष्ट्रीय खगोल संघ इंटरनेशनल इंटरनेशनल एस्ट्रोनॉमी यूनिट करता है। ठीक है, अंतर्राष्ट्रीय संघ इंटरनेशनल एस्ट्रोनॉमी यूनियन ए। ठीक है, तो अभी इसके बारे में हम लोग और तथ्य से पूरी तरीके से इस पर चर्चा करेंगे, इस पर बातों को लेकर चलेंगे। तो यहाँ पे हम अभी देखेंगे इसमें ग्रह होते हैं, क्षुद्र ग्रह होते हैं, इन सभी को मिलाकर हमारा सौरमंडल बनता है। चलिए फटाफट आप लोग कॉपी कलम भी लेकर बैठे रहिएगा, साथ में लेक्चर सुनेंगे तो मैं उम्मीद करता हूँ सारे कॉन्सेप्ट आपके क्लियर हो। तो हम लोगों ने यहाँ से क्या क्या सीखा मैं आपको बता दूं कि जो सौरमंडल है, ये सौरमंडल का जो सौर का अर्थ होता है सूर्य से संबंध, और सूर्य के चारों ओर जो परिवार जो सौरमंडल कहते हैं, और सौरमंडल में कुल आठ ग्रह हैं। प्रारंभ में नौ थे लेकिन इस समय आठ ग्रह हैं। प्लूटो, यम, कुबेर जो था उसे ए आई you international खगोल, अंतर्राष्ट्रीय खगोल संघ के द्वारा 2006 में उसे ग्रह की संज्ञा से हटाकर उसे बौना ग्रह दे दिया गया। अब हमारे यहाँ कुल ग्रहों की संख्या आठ है और इसका मुखिया सूर्य है, और सूर्य के चारों तरफ ये घूमते रहते हैं। और जो हमारा सौरमंडल है इसकी जो जनक है कौन है, निहारिका है। ये सारा चीजें एनसीईआरटी के डेटा है, पूरा एनसीईआरटी के आधार पर हमारे आपको सामने हम अपने आपको तथ्य रख रहे हैं। ठीक है, अगर आप चाहें तो इसकी स्क्रीनशॉट ले लें और हम आगे बढ़ते हैं। इसमें देखेंगे अगला टॉपिक आपको थोड़ा सा दिखाई दे रहा होगा ग्रह का। क्या दिख रहा होगा आपको? ग्रह। तो आइए ग्रह के बारे में हम लोग बात करते हैं कि ग्रह क्या है। हाँ, और आप कॉपी कलम भी ले रही है, इसके साथ साथ भी हम आगे भी बताएंगे। ग्रह देखिए, ग्रह को हम प्लेनेट कहते हैं, ग्रह कहते हैं प्लेनेट। अगर इसकी हम डिफिनीशन जानें तो आपको आम बोलचाल की भाषा में ग्रह वे आकाशीय पिंड होते हैं, ग्रह वे आकाशीय पिंड होते हैं जिनके पास न खुद की उष्मा होती है न खुद का प्रकाश होता है। यह अपने साथी जो तारा होता है उसी से प्रकाशित होते हैं और उसी का चक्कर लगाते हैं। ठीक है, इनका आकार जो तारे होते हैं उनकी अपेक्षा छोटे होते हैं, इनका घनत्व अधिक होता है, ये ठोस या द्रव अवस्था मिलते हैं। कुछ ग्रहों का घनत्व कम होता है, कुछ का ज्यादा होता है। ये बड़े दिखाई देते हैं क्योंकि पृथ्वी के समीप हैं, इसलिए हमें क्या होता है, ये पृथ्वी के समीप है ग्रह, इसलिए हमें बड़े दिखाई देते हैं। और ये सभी ग्रह जो हैं ये अपने तारों की परिक्रमा कहते हैं। और जैसे पृथ्वी भी हमारा एक ग्रह है तो किसकी परिक्रमा करता है, ये सूर्य की परिक्रमा करता है। ग्रह को कई रात लगाकर देखने पर तारा समूह में उसकी स्थिति बदलती रहती है। आइए इसके बारे में अन्य बहुत सारे तथ्य हैं जो हमारे और आपके बीच हैं, उन सभी तथ्यों को पढ़ेंगे, जानेंगे, समझेंगे और प्रयास से प्रयास करेंगे कि परीक्षा में प्रश्न गलत ना हो। ग्रहों को अंग्रेजी में प्लेनेट कहते हैं। प्लेनेट ग्रीक भाषा, यूनानी भाषा में प्लेनेटाई से बना है, जिसका अर्थ होता है परिभ्रमक, अर्थात चारों ओर घूमने वाला। परिभ्रमक अर्थात चारों ओर घूमने वाला। ग्रह ऐसे खगोलीय पिंड होते हैं जो सूर्य के चारों ओर, सूर्य कहिए या अपने तारे, सूर्य या तारा कोई भी कह सकते हैं, एक निश्चित दिशा में परिक्रमा करते हैं। इसके पास स्वयं का प्रकाश होता है लेकिन उष्मा नहीं होता। ध्यान दीजिएगा, उसके पास उष्मा नहीं होता, वो अपने साथी तारे की उष्मा से उष्मा ग्रहण करता है। ये तारों के प्रकाश से प्रकाशित होते हैं, इन्हें हम ग्रह कहते हैं। अगर हम अपने सौरमंडल की बात करें तो हमारे सौरमंडल में कुल आठ ग्रह हैं, जिनके नाम क्रमशः बुध, शुक्र, पृथ्वी, मंगल, बृहस्पति, शनि, अरुण और वरुण है। और जो नौवां ग्रह था उसे 2006 में यम, जिसका नाम था प्लूटो, कुबेर नाम से जाना जाता था, उसे ग्रह की श्रेणी से हटाकर उसे बौना ग्रह की श्रेणी दिया गया। क्यों? क्योंकि वह अपने चक्कर के अलावा वह दूसरे के चक्कर को काटता था। तो हमने एक ग्रह में देखा कि वह आकाशीय पिंड जो सूर्य के चारों ओर चक्कर लगाते हैं और उन्हीं से प्रकाशित होते हैं, किसी की कक्षा को प्रभावित नहीं करते हैं, उन्हें हम क्या कहते हैं? ग्रह कहते हैं। उन्हें क्या कहते हैं हम? ग्रह कहते हैं। इसकी स्क्रीनशॉट अगर आप चाहें तो ले लो। वैसे आपको ऑनलाइन क्लास अगर आपने ज्वाइन किया होगा तो आपको यहाँ से फिलहाल नोट्स मिल गए होंगे, तो उसलिए उसकी अब कोई दिक्कत नहीं होगी आपको। अब आगे देखते हैं उपग्रह। देखिए उपग्रह क्या है, एक बड़ा कॉन्सेप्ट है। यहाँ पे उपग्रह को आपको अच्छे से पढ़ना पड़ेगा, अच्छे से समझना पड़ेगा। देखिए उपग्रह एक ऐसा टॉपिक है जहाँ से प्रायः परीक्षाओं में प्रश्न आते हैं। उपग्रह क्या है? उपग्रह खगोलीय पिंड है। उपग्रह क्या है? एक खगोलीय पिंड है जो ग्रहों के, जो ग्रह होते हैं उनके चारों ओर परिभ्रमण करता है, उनके चारों चक्कर लगाते हैं। जैसे भी हम लोगों ने क्या देखा कि जो ग्रह होते थे वो तारों के चक्कर लगाते थे, लेकिन जो उपग्रह होते हैं जिन्हें सैटेलाइट कहते हैं, इन्हें हम सैटेलाइट कहते हैं, ये किसके चारों तरफ चक्कर लगाते हैं? ये अपने साथी ग्रह के चारों ओर चक्कर लगाते हैं। उपग्रह के पास भी स्वयं का प्रकाश नहीं होता। जो उपग्रह होते हैं इनके पास भी स्वयं का प्रकाश नहीं होता। सौरमंडल में लगभग 100 से अधिक उपग्रह, जो सौरमंडल हमारा है उसमें 100 से अधिक उपग्रह हैं। उपग्रह दो प्रकार के होते हैं, एक तो होते हैं प्राकृतिक उपग्रह तथा कृत्रिम उपग्रह। ग्रह भी क्या होते हैं? दो प्रकार के होते हैं, एक होता है प्राकृतिक उपग्रह, दूसरा होता है कृत्रिम उपग्रह। देखिए प्राकृतिक उपग्रह क्या होता है? जो स्वतः सौरमंडल की उत्पत्ति जो निहारिका हुई थी उसके जन्म के समय जो हमारा उपग्रह आया था उन्हें हम प्राकृतिक उपग्रह नेचुरल सैटेलाइट कहते हैं। और ये कृत्रिम उपग्रह होते हैं जिन्हें मानव अपने उद्देश्यों की पूर्ति करने के लिए अपने पृथ्वी के या अन्य ग्रहों की कक्षा में स्थापित करता है, उसे हम कृत्रिम उपग्रह कहते हैं। प्राकृतिक उपग्रह वे होते हैं जो सूर्य के चारों परिक्रमा करते हैं। कृत्रिम उपग्रह वे होते हैं जो पृथ्वी के धरातल से एक निश्चित उद्देश्य से मानव द्वारा भेजे गए होते हैं। मतलब एक लाइन में समझिएगा, जो मानव उद्देश्य को पूर्ति करने के लिए जो ग्रहों के चारों तरफ चक्कर लगाते हैं उन्हें हम प्राकृतिक उपग्रह कहते हैं। ठीक है, और जो सूर्य के चारों तरफ चक्कर लगाते हैं, मतलब अपने ग्रह का चक्कर लगाते हैं, ग्रह सूर्य का चक्कर लगाते हैं, तो उन्हें हम क्या कहते हैं? उन्हें हम एक लाइन में कहते हैं, उन्हें हम कृत्रिम सॉरी प्राकृतिक उपग्रह कहते हैं। जैसे चंद्रमा क्या है? चंद्रमा जो है वह पृथ्वी का, चंद्रमा जो है हमारा वो पृथ्वी का एकमात्र प्राकृतिक उपग्रह है। वो क्या करता है? वो तो पहले पृथ्वी का चक्कर लगाता है और पृथ्वी क्या सूर्य का चक्कर पूरा कर लेती है। इस प्रकार वह सूर्य का भी चक्कर पूरा कर लेती है अप्रत्यक्ष रूप से। अगर हम उपग्रह के बारे में कुछ बातें जानें तो यहाँ पे हम देखेंगे कि उपग्रह वे आकाशीय पिंड होते हैं जिनके पास न खुद कुसमा होती है न खुद का प्रकाश होता है। ये अपने मातृगृह की परिक्रमा करते हैं तथा साथ ही सूर्य की परिक्रमा भी करते हैं। ग्रहों की भांति इनके पास भी अपना प्रकाश नहीं होता, ये अपने साथी तारे अथवा सूर्य के प्रकाश से प्रकाशित होते हैं। और अगर हम देखेंगे तो जो ग्रह की भांति होते हैं उपग्रह भी ऐसे होते हैं, वो भ्रमण पथ जो होता है उनका अंडाकार होता है। बुध और शुक्र ग्रह के पास अपना कोई उपग्रह नहीं है। पृथ्वी का एकमात्र उपग्रह चंद्रमा है। सर्वाधिक उपग्रहों वाला ग्रह जो हमारा बृहस्पति है। इन सभी के बारे में हम लोग अभी आगे एक एक करके चर्चा करेंगे। ठीक है, तब तक आगे बढ़ते हैं। आप चाहें तो इसके स्क्रीनशॉट ले सकते हैं। वैसे आपके पास ऑनलाइन अगर आपने कोर्स ज्वाइन किया होगा तो आप सभी को इसके नोट्स मिल गए होंगे। ठीक है, आगे बढ़ते हैं हम लोग इसके अन्य तथ्यों की तरफ हम चर्चा करते रहते हैं।
और अब अगला टॉपिक आपका आ रहा, छोटा सा आ रहा है तारा। आइए तारा को पहले हम लोग पढ़ लेते हैं। तारा किसे कहते हैं? देखिए अगर तारे की हम बात करते हैं तो तारा क्या होता है, इसको स्टार कहते हैं, ये तो आप पहले से बचपन से पढ़ते आ रहे हैं। तारा गैसों से बने होते हैं, इनके पास स्वयं की उष्मा तथा प्रकाश होती है। ये मोस्ट इंपॉर्टेंट है। जो तारे होते हैं इनके पास स्वयं की उष्मा होती है, स्वयं का प्रकाश होता है, जिससे वे बड़ी मात्रा में उत्सर्जित करते हैं। ये ऐसे खगोलीय पिंड होते हैं जो आकार में बड़े और गर्म होते हैं। ये ऐसे खगोलीय पिंड होते हैं जो आकार में बहुत बड़े होते हैं और साथ ही साथ गर्म भी होते हैं। सूर्य भी हमारा क्या है, एक तारा है जो सौरमंडल के केंद्र में स्थित है। सूर्य के सतह पर हीलियम व हाइड्रोजन के प्रमुख गैसें पाई जाती हैं। ये आपको पता होना चाहिए, यहाँ पे हीलियम और हाइड्रोजन मिलता है। सूर्य के सतह का जो तापमान है वह 6000 डिग्री सेल्सियस है। रात के समय चमकते हुए अनगिनत तारे सूर्य के समान ही है, लेकिन ये अत्यधिक दूर होने के कारण छोटे दिखाई देते हैं। भैया इतने दूर हैं, ये कैसे दिखाई देते हैं? ये हम सबको छोटे दिखाई देते हैं। ठीक है, तो आगे हम लोग देखेंगे, आ, क्योंकि एनसीईआरटी पैटर्न पे हम लोग पढ़ा रहे, पूरा एनसीईआरटी का ही नोट्स है। तो यहाँ पे हमने देखा कि रात के समय चमकते हुए अनगिनत तारे सूर्य के समान दिखाई देते हैं, लेकिन अत्यधिक दूर होते हैं। सूर्य के नजदीक प्रमुख तारे देखा जाए तो प्रॉक्सिमा सेंचुरी है। अगर पृथ्वी के बाद अगर देखा जाए कि सबसे नजदीक तारा क्या है, पहले सूर्य है, सूर्य के बाद प्रॉक्सिमा सेंचुरी, फिर अल्फा सेंचुरी के नाम से जाना जाता है। अब अगर हम तारों के बारे में अन्य कोई बातें अगर आपको बताएं तो अगर हो सकता है कि परीक्षा के दृष्टिकोण से जो महत्वपूर्ण हो आपको, तो उनके बारे में देख लें। देखिए जो तारा होता है, तारा के बारे में अगर आप जानना चाहें तो मैं कई बातें आपको बताऊंगा कि तारा में जो रंग होता है, तारों का जो रंग होता है, उससे जो उसका तापमान होता है, तापमान से उसका रंग और रंग से उसकी आयु पता चलती है। ये बात आप लोग जानते रहिएगा, क्योंकि यहां से आप सभी को बहुत कुछ जानने को, सीखने को मिलेगा। ठीक है, क्योंकि तारा क्या है, तारा किसे कहते हैं, तारा की उत्पत्ति कैसे होती है, ये बहुत ही बड़ा और एक लंबा कॉन्सेप्ट है, लेकिन फिर भी आप लोग को ये जानना चाहिए। अगर हम लोग तारों का जीवन चक्र देखें तो तारा जो होता है ये प्रकाशवान, प्रकाश उत्पन्न करने वाला खगोलीय पिंड को तारा कहते हैं। तारा के बारे में हम लोगों ने देख लिया। ठीक है, आकाशगंगा की तीसरी भुजा में हाइड्रोजन के बादल बनने शुरू हो जाते हैं, जिन्हें स्टेलर नेबुला के नाम से भी जाना जाता है। और अच्छा, एक बात आप लोग को है तो अगर आप कॉपी कलम लेकर बैठे हो तो साथ में लिखते भी चलिएगा। देखिए जो तारा होता है, जैसे जब स्टेलर नेबुला काफी बड़ा हो जाता है तो उसमें परस्पर गुरुत्वाकर्षण कारण सिकुड़ने लगता है, जिसे आदि तारा कहा जाता है। आदि तारे का जो केंद्र होता है काफी सघन होता है, इसे भ्रूण तारा भी कहा जाता है। ये बहुत कुछ ऐसी चीजें हैं जो आपको धीरे धीरे समझना है, क्योंकि आपको एनसीईआरटी डेटा पढ़ना है, इसलिए हम कुछ चीजें आपको ना बताकर सीधा सीधा कॉन्सेप्ट के की तरफ लेकर चलेंगे, ताकि आपको ज़्यादा ज़्यादा समस्या ना हो, खासकर पढ़ने से लेकर समझने के लेकर।
जी हाँ, देखिए एक पल्सर आता है, न्यूट्रॉन तारा को हम पल्सर कहते हैं। न्यूट्रॉन जो तारा होता है ये ये सुपरनोवा विस्फोट के बाद होते हैं। ऐसे बहुत सारे ऐसे टॉपिक हैं जो आपको पढ़ना है, लेकिन आगे हम लोग इसको पढ़ेंगे एक एक करके। यहीं पर अगर हम लोग पढ़ लेंगे थोड़ी सी समस्या हो जाएगी। अगर यहाँ पे हम सूर्य की बात करें, सूर्य भी आगे टॉपिक हमें पढ़ना है, तो वहाँ पे हम लोग सूर्य को अच्छे से पढ़ेंगे और हम ये देखेंगे कि सूर्य में क्या ऐसी चीज़ें हैं जो हमारे परीक्षा में बार बार पूछी जाती हैं, लेकिन अभी उसकी जरूरत नहीं पड़ेगी, उसकी जरूरत अभी आगे पड़ेगी। ठीक है, तो यहाँ पे हम लोगों ने तारे किसके बारे में देख लिया कि तारे के पास खुद की उष्मा होती है, खुद का प्रकाश होता है, ये इसमें हीलियम और हाइड्रोजन होता है और हाइड्रोजन टूटकर हीलियम में जाते हैं। और सूर्य में देखा जाए तो नाभिकीय संलयन की प्रक्रिया होती है और इनका जो सूर्य के सतह का तापमान 6000 डिग्री सेल्सियस है। तो इस सभी तथ्यों को हम लोगों ने देख लिया है, पढ़ लिया है। अब हम लोग प्रयास करेंगे कुछ इसके बाद कुछ अन्य तथ्यों को भी पढ़ा जाए। ठीक है, तो फटाफट आप लोग नोट्स भी तो आपके पास होगा, लेकिन इसके लेक्चर को भी सुनते चलिएगा। अगला आपके पास आता है नक्षत्र मंडल। शायद आपको दिखाई दे रहा होगा ये नक्षत्र मंडल क्या है। तो आप लोग पहले कमेंट करके बताएं, क्या आप लोग को नक्षत्र मंडल पता है कि नक्षत्र मंडल किसे कहते हैं? अगर पता है तो जल्दी से बताइएगा, नहीं पता है तो हम आपको बताएंगे कि नक्षत्र मंडल क्या होता है, नक्षत्र मंडल किसे कहते हैं। फटाफट बताइएगा कमेंट करके, जितने लोग वीडियो को लाइव देख रहे हैं फटाफट कमेंट करिए, कमेंट करके बताइए क्या आपको नक्षत्र मंडल पता है। अगर है तो ठीक है, नहीं है तो फिर कमेंट करके बताइएगा। जी हाँ, ये ऑनलाइन क्लास चल रही है और ये पेड क्लास के लिए खासकर है, तो जो साथी पेड क्लास में जुड़े होंगे तो वो जानते रहें। वैसे यहाँ पे देखिएगा, रात्रि में आसमान में विभिन्न तारों के समूह द्वारा बनाई गई जो विविध आकृतियों को हम नक्षत्र मंडल कहते हैं। जैसे अरसा मेजर, देख रहे हैं आपको, अरसा मेजर, बिग बियर, इसी प्रकार का एक नक्षत्र मंडल है। ये बहुत ही आसानी या सरलता से पहचाने जाने वाले सप्तर्षि तारा स्मॉल बियर होता है। ये सात तारों का समूह होता है। प्राचीन काल में दिशा के निर्धारण के समय रात्रि के समय तारों की सहायता से करते थे। जैसे उत्तरी तारा उत्तर दिशा की ओर ज्ञात कराता है, उत्तर दिशा बताता है, इसे ध्रुव तारा कहते हैं। अगर ध्रुव तारे के बारे में आपको एक बात जानते रहना होगा, कई बार परीक्षा में पूछा जा चुका है कि जो ध्रुव तारा होता है यह उत्तर दिशा का घोतक होता है। यह पूछा जाता है कि जो ध्रुव तारा होता है वह किस दिशा का घोतक होता है। तो आपको जानना चाहिए कि जो ध्रुव तारा होता है ये उत्तर दिशा का घोतक होता है। ये क्या बताता है? ये उत्तर दिशा की ओर इंगित करता है या उत्तर दिशा को ये बताता है। ये चीज़ आपको पता होनी चाहिए, ये चीज़ आपको जानते रहना चाहिए, क्योंकि भविष्य में ऐसे प्रश्न पूछा जाता है, क्योंकि एक, खासकर जो मैं आपको पढ़ा रहा हूँ NCERT का पैटर्न, NCERT डेटा है, तो वहाँ पे पूछा है कि राम खो जाता है रात में, वह एक जगह जाने लगता है, फिर समझ में नहीं आता वो कहाँ जा रहा है, तो वह उत्तर ध्रुव तारे की तरफ बढ़ता जाता है, तो किस दिशा में बढ़ रहा है, तो उत्तर दिशा में बढ़ रहा है। ध्रुव तारे के बारे में जानते रहिएगा, इसे हम पोलर स्टार, पोल स्टार कहते हैं या पोलरिस्ट के नाम से जानते हैं। पृथ्वी के उत्तरी ध्रुव पर अगर कोई खड़ा व्यक्ति है तो ठीक सिर के ऊपर ध्रुव तारा की जो किरणें होती हैं पृथ्वी के उत्तरी ध्रुव पर नब्बे अंश का कोण बनाती हैं।
ठीक है, तो ये बहुत सारी चीजें आपको थी जो परीक्षा में आपके लिए उपयोगी हो सकती थी। आगे बढ़ते हैं हम इसके अन्य तथ्य की तरफ, क्योंकि हमारा उद्देश्य नोट्स के अलावा भी इतर चीजें भी हम आपको बताते चले जो प्रायः पूछा जाता है। अब हम जो पढ़ने जा रहे हैं इसका जो टॉपिक है वो उसका नाम है और कक्षा, या इसे ऑर्बिट कहते हैं। कक्षा सौरमंडल के सभी आठ ग्रह एक निश्चित पथ पर सूर्य का चक्कर लगाते हैं। यह पथ दीर्घवृत्ताकार है। यह प्रश्न कई बार परीक्षा में पूछा गया है कि सूर्य जिस पथ पर चक्कर लगाता है वो पथ कैसा है? वो पथ है दीर्घवृत्ताकार। जी है, कैसा है? दीर्घवृत्ताकार होता है। यही दीर्घवृत्ताकार पथ ही एक कक्षा होती है जिसे हम ऑर्बिट के नाम से जानते हैं। क्या कहते हैं? ऑर्बिट कहते हैं। अभी हम डायग्राम दिखाकर आपको सभी स्पष्ट करेंगे, सारी चीजें एक एक करके सभी तथ्यों को हम बताएंगे, समझाएंगे। अगला आता है एक क्षुद्र ग्रह, इसे हम एस्ट्रोनॉइड बेल्ट कहते हैं। अब इसको हम बता भी दे रहे हैं, आगे जब इसको पढ़ाएंगे तो हम इसको और अच्छे तरीके से डायग्राम में दिखाकर समझाकर आपको बताएंगे ये क्या होता है, कहाँ होता है, इसका उपयोग क्या होता है, ये कैसे बना है, इन सभी के बारे में हम आपको एक एक करके सभी तथ्यों को बताएंगे। ठीक है, लेकिन यहाँ पे हम क्षुद्र ग्रह को थोड़ा सा आपको बताना जरूर चाहेंगे क्योंकि परीक्षा में यहाँ से प्रायः प्रश्न आता है। देखिए, तारों के ग्रह एवं उपग्रहों के अतिरिक्त असंख्य छोटे पिंड भी सूर्य के चारों ओर चक्कर लगाते हैं। इन पिंडों को क्षुद्र ग्रह कहते हैं, इसे एस्टेरॉयड बेल्ट कहा जाता है। ये जो क्षुद्र ग्रह है ये ग्रह के ही भाग होते हैं या ग्रहों से टूटकर अलग हुए हैं। सामान्यतः क्षुद्र ग्रह मंगल और बृहस्पति कक्षा के बीच पाया जाता है, मोस्ट इंपॉर्टेंट। वैसे मैं आगे इसके डायग्राम दिखाकर भी आपको पढ़ाऊंगा, लेकिन आप इतना ही जानते रहिएगा कि जो क्षुद्र ग्रह की पट्टी होती है ये मंगल ग्रह और बृहस्पति ग्रह के बीच पाई जाती है। कहाँ पाई जाती है? मंगल और बृहस्पति ग्रहों के बीच पाई जाती है, इसलिए इस बात को आप जानते रहिएगा। ठीक है, आगे बढ़ते हैं। थोड़ी सी बातें और हैं आपको वो भी देख लेते हैं जो आपकी परीक्षा में बार बार पूछा जाता है, उन सभी के तथ्यों को बारे में जानकारी रखना, पढ़ना। अगला है उल्का पिंड। एक छोटा सा टॉपिक है आपका उल्का पिंड। तो उल्का पिंड किसे कहते हैं? तो पहले आप लोग को पता होना चाहिए उल्का पिंड किसे कहते हैं, क्योंकि आप लोग लगातार पढ़ते आ रहे हैं और पढ़ भी रहे हैं। तो उल्का पिंड किसे कहते हैं, ये क्या है, कहाँ से आते हैं, ठीक। तो इसे मेटर भी कहते हैं, मेट्राइट भी कहते हैं उल्का पिंड को। तो जो ये उल्का पिंड होते हैं ये अंतरिक्ष में तीव्र गति से घूमते हुए एक अत्यंत सूक्ष्म जो ब्रह्मांडीय कण है, धूल व गैस से ये बने होते हैं। और जब ये पृथ्वी के वायुमंडल में प्रवेश करते हैं, जैसे हमारी पृथ्वी है, इसके पास से अगर ये गुजर रहे हैं तो पृथ्वी ग्रेविटेशनल फोर्स इन्हें क्या करते हैं, अपनी तरफ खींच लेती है। जब ये पृथ्वी की तरफ जाते हैं तो हमारे वायुमंडल में रगड़ खाते हैं और रगड़ खाने के बाद ये जल उठते हैं और जब जल जाते हैं तो गर्म होते हैं और उनके तेजी से प्रकाश दिखता है और प्रकाश के रूप में धीरे धीरे पृथ्वी की तरफ बढ़ते हैं और क्षण भर में गायब हो जाते हैं, लुप्त हो जाते हैं। इन्हें ही हम टूटता तारा कहते हैं। इन्हें क्या कहते हैं? शूटिंग स्टार कहते हैं। इन्हें क्या कहते हैं?
शूटिंग स्टार या टूटता हुआ तारा कहते हैं। लोग कहते हैं मन्नत मांग लो आपकी मुरादें पूरी जाएगी, ऐसा कुछ नहीं है, ये आ, आ, मतलब मन के भ्रम है, ऐसा कुछ नहीं होता, ठीक है। और 80 किलोमीटर तक देखिए एक प्रश्न आता है कि पृथ्वी के धरातल से 80, 80 किलोमीटर तक, 80 किलोमीटर तक की ऊंचाई तक पहुंचते पहुंचते लगभग सभी उल्का पिंड घर्षित होकर पूर्णतः नष्ट हो जाते हैं। और जब ये जलकर नष्ट होकर एक पिंड के रूप में पृथ्वी गिरते हैं उसे हम उल्का पिंड कहते हैं। जब ये उल्का जो होता है, जो केतु होता है, इसे केतु भी कहते हैं, उल्का को केतु के नाम से जानते हैं, याद रखिएगा, उल्का को हम केतु के नाम से भी जानते हैं। जब ये केतु पृथ्वी पर पहुंचता है, उल्का जब पृथ्वी पहुंचता है तो ये 80 किलोमीटर पृथ्वी के चारों तरफ 80 किलोमीटर के परिधि में ही लगभग जलकर खत्म हो जाता है, पिंड के रूप में गिरता है, तब उसे हम उल्का पिंड कहते हैं, ठीक है। क्या कहते हैं? उल्का पिंड। इसे उल्काश्म भी कहते हैं। इसे हम क्या कहते हैं? उल्का पिंड को उल्काश्म भी कहते हैं, उल्काश्म के नाम से भी जानते हैं, ठीक है। ये आप लोग जानते रहिएगा। और देखा जाए तो पृथ्वी की सब सतह पर मिलने वाला सबसे बड़ा उल्का पिंड होवा वेस्ट था। क्या नाम था उसका? होवा, होवा वेस्ट था, ठीक। जो नीबिया में गुड फ्रंटिन के पास पाया गया। जब कभी उल्का पिंड आकाश में तीव्र आवाज करता है तो उसे बोलाइट कहते हैं। उसे क्या कहते हैं? उसे हम बोलाइट कहते हैं। जब तीव्र आवाज करता है तो उसे हम क्या कहते हैं? बोलाइट कहते हैं। अभी इसको बता देंगे, लिख लीजिएगा, बोलाइट कहते हैं, उसे कहते हैं बोलाइट, उसे हम बोलाइट के नाम से जानते हैं। क्या कहते हैं उसे? हम बोलाइट कहते हैं, ठीक है। ये आप जानते रहिएगा। फिर ये पृथ्वी की सतह पर जो मिलते हैं अवशिष्ट गोला, उन्हें टेक्सटाइल भी कहते हैं। तो ये बहुत सारे ऐसे तथ्य हैं जो आपको परीक्षाओं में बार बार पूछा जाता है। तो यहाँ पे अगर हम देखेंगे, अगर हम यहाँ पे तो सूर्य के चारों ओर चक्कर लगाने वाले पत्थर के छोटे छोटे जो टुकड़े हैं उन्हें उल्का पिंड कहते हैं। जब कभी ये पिंड पृथ्वी के नजदीक आ जाते हैं तो वायु के साथ घर्षण के कारण गर्म होकर जल जाते हैं। कभी कभी ये उल्का पिंड जले हुए बिना पृथ्वी पर गिरते हैं, इसे धरातल पर गड्ढे हो जाते हैं, ठीक। ये तो आप जानते रहिएगा। इन्हें टूटता हुआ तारा शूटिंग स्टार कहते हैं। लोग कहते हैं पिक्चर में देखे होंगे हीरो हीरोइन बनते मान लेते हैं, तो ऐसा कुछ नहीं है। ये केवल क्या है, ये ज्योग्राफी का, ज्योग्राफी का एक सेक्शन है जहाँ पे परीक्षाओं में आपको बार बार पूछा जाता है और आपको भी तैयार रखना होगा इस सब चीज़ को। अब एक छोटा सा तथ्य आता है आकाश गंगा। वैसे मैं आपको आ, कम में समझा दूंगा आकाश गंगा क्या है, मिल्की वे क्या है, और बाद में इसको हम लोग और अच्छे से पढ़ेंगे क्योंकि अभी छोटी छोटी बातें हम लोग जानेंगे और फिर आगे बढ़ेंगे। ये आकाश गंगा, हमारी आकाश गंगा को मिल्की वे कहते हैं।
दुग्ध मेखला, गैलेक्सी। तो अगर इनके बारे में हम जानें तो यहाँ पे बहुत सारी चीजें हमें आपको देखने को जानने को मिलेंगी। ये लाखों तारों का समूह होता है। हमारा सौरमंडल भी इसी आकाशगंगा का एक भाग है। प्राचीन भारत में इसी कल्पना आकाश में प्रकाश की एक बहती नदी से की गई थी कि प्रकाश की नदी बहती है, और इसी नाते से दुग्ध मेखला या मिल्की वे नाम दिया गया। आकाश गंगा में करोड़ों तारों, बादलों, गैसों का एक प्रणाली है। लाखों आकाश गंगा में से मिलकर एक ब्रह्मांड का निर्माण होता है। हमारी पृथ्वी सौरमंडल का ही एक अंग है। तो यहाँ पे हमने देखा कि सौरमंडल जो है वह आकाशगंगा का हिस्सा है, आकाशगंगा ब्रह्मांड का एक अंग है। तो इस प्रकार यहाँ पे हम लोग को देख रहे हैं एक दूसरे से सभी क्या है यहाँ पे जुड़े हुए हैं। ठीक है, तो उम्मीद कर रहा हूँ आप लोग को समझ में आ रहा होगा, आप लोग देख भी रहे होंगे। जैसे कि यहाँ पे हमने यहाँ पे देख लिया कि सौरमंडल जो है आकाशगंगा, वह आकाशगंगा ब्रह्मांड का हिस्सा। जैसे यहाँ पे देखिए पृथ्वी है, पृथ्वी से बड़ा सौरमंडल है, सौरमंडल से बड़ा आकाशगंगा ना, ब्रह्मांड सबसे बड़ा है। ब्रह्मांड क्या है? सबसे बड़ा है। प्रारंभ में जो ब्रह्मांड में ऊर्जा व पदार्थ का वितरण समान नहीं था, घनत्व में भिन्नताएं आई, इसके परिणाम स्वरूप पदार्थ एक की एक जगह होने लगे और फिर उनसे असंख्य तारे, एक आकाशगंगा बना, उसमें असंख्य तारों का समूह आया। आकाशगंगा का विस्तार अधिक होता गया, उसकी दूरी हजारों प्रकाश वर्ष मापी गई। जो प्रकाश वर्ष है दूरी का मात्रक होता है। अगर हम मंदाकिनी की बात करें तो आकाशगंगा जिसमें सौर परिवार, सूर्य, पृथ्वी, ग्रह, उपग्रह रहते हैं, उसे मंदाकिनी कहते हैं। चौबीस आकाशगंगाओं का एक बृहद पुंज है। मंदाकिनी आकाशगंगा का एक सर्पिल है। मंदाकिनी का वह भाग जो पृथ्वी से एक प्रकाश सरिता, एक दुग्ध की तरह, एक नदी की तरह बहता है, उसे दुग्ध मेखला या मिल्की वे के नाम से जानते हैं। तो बहुत सारे ऐसे कॉन्सेप्ट है जो आपको परीक्षाओं में यहाँ से बार बार पूछे जाते हैं, जो आपको पढ़ना है। ठीक, आगे देखते हैं हम लोग यहाँ आगे क्या पढ़ना है, क्योंकि हम लोग NCERT के आधार पर ये पूरी नोट्स पढ़ रहे हैं। अच्छा, यहाँ पे विभिन्न प्रकार के ग्रह पढ़ने हैं और इन ग्रहों के बारे में हम लोग को एक एक बातें जाननी है। तो यहाँ पे हम लोग देख लेते हैं विभिन्न प्रकार के ग्रह हैं। हमारे सौरमंडल में आठ ग्रह हैं। दूरी के अनुसार बुध, शुक्र, पृथ्वी, मंगल, बृहस्पति, शनि, अरुण, वरुण है। वर्ष 2006 में कुल नौ ग्रह थे। नौवां ग्रह प्लूटो को, जिसे अंतर्राष्ट्रीय खगोलीय संगठन ने बौना ग्रह कहा और उसे हटा दिया गया। अच्छा, बौना ग्रह क्या है ये आप जान लीजिए पहले। बौना ग्रह क्या होता है? कार्नेगी मेलन यूनिवर्सिटी के जैकलिन फर्टी और उसकी टीम ने इस इसे सबसे ठंडा ब्राउन डार्फ खोजा। ठीक है, तो ब्राउन ड्वार्फ जो होता है, मतलब आ, इसे हम जी हाँ ड्वार्फ प्लेनेट कहते हैं, माने बौना ग्रह के संकेत इसे संज्ञा दी जाती है। इसके बारे में हम लोग आगे पढ़ेंगे, जब एक ग्रह को पढ़ेंगे तो वहाँ पे हम इन सभी के बारे में कि तथ्य क्या है, कब हुआ, कैसे इसकी बैठक हुई, प्लूटो के साथ साथ और किस ग्रह को कहा गया, तो ये सभी पूरा जो हम लोग पढ़े थे ये पूरी तरह से NCERT का है। ये सभी NCERT के आंकड़े हैं जो सिक्स टू ट्वेल्व से लेकर इसको तैयार किया गया है, खासकर आपकी भर्ती परीक्षा को लेकर। ठीक है, तो ऑनलाइन क्लास ज्वाइन करने के लिए आप six three zero six three double four three six seven पर व्हाट्सएप करके जान सकते हैं ऑनलाइन क्लास के लिए। फेसबुक पे अगर यूजर हैं तो E-Learning With Durgesh और टेलीग्राम पे आप Durgesh Sir सर्च करके आप E-Learning With Durgesh से जुड़ सकते हैं। अभी इसके बाद हम लोग जो आगे पढ़ेंगे वो डायग्राम के आधार पर पढ़ेंगे, जिसमें आपको बता दूं इसके बाद क्या जो हम लोग को इसके बाद हम लोग को इस डायग्राम के आधार पर पढ़ना है। डायग्राम के आधार पर पढ़ना है कैसे, आइए इसके बारे में आपको बता दूं। जो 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 चीज़ें आज हम लोगों ने पढ़ी उन उन विषय पे हम लोग यहाँ पे छोटी सी चर्चा कर लेते हैं। ये सूर्य है, ठीक है, ये क्या है, हमारी पृथ्वी के सबसे नज़दीक का तारा है जिसे हम सूर्य कहते हैं। इसके बाद आठ ग्रह हैं जिन्हें हम बुध, शुक्र, पृथ्वी, मंगल, बृहस्पति, शनि, अरुण और वरुण के नाम से जानते हैं। और हमने देखा इन ग्रहों के बीच में, बुध और शुक्र ग्रहों के बीच में एस्टेरॉयड बेल्ट है, इसे हम क्षुब्ध ग्रह की पट्टी कहते हैं। बाकी इनके बारे में आगे पढ़ेंगे, इसके बाद के जो तथ्य हैं वहां पे हम लोग पढ़ेंगे। इनके जो शुरुआत के जो ये चार ग्रह हैं, इन्हें आंतरिक ग्रह कहते हैं, इन्हें बाह्य ग्रह कहते हैं, इनकी क्या विशेषता है, दूरी के आधार पर इन सभी तथ्यों को एक एक करके पढ़ेंगे ताकि परीक्षा में यहाँ से कभी प्रश्न आपके गलत ना होने पाए और आप ज़्यादा से ज़्यादा स्कोर करें। हमारा और आपका सबसे बड़ा उद्देश्य होगा कि हमें और आपको परीक्षा में सबसे ज़्यादा और बेहतर स्कोर करना है। तो उम्मीद करते हैं ये टॉपिक, ये तथ्य आप लोग को समझ में आ रहा होगा। तो आप लोग ऑनलाइन क्लास से जुड़े रहिएगा। उसके लिए आप लोग six three six six three zero six three double four three six seven पर व्हाट्सएप करके ऑनलाइन क्लास संबंधित जानकारी ले सकते हैं और टेलीग्राम पे Durgesh Sir सर्च करके E-Learning With Durgesh से आप जुड़े रह सकते हैं। ठीक है, इसी के साथ हम आपसे एक सवाल पूछेंगे, उम्मीद करते हैं अगली वीडियो में आप सभी उस सवाल का जवाब देकर रखेंगे। आधुनिक भूगोल का जनक किसे कहते हैं? आधुनिक भूगोल का जनक किसे कहते हैं? ठीक है, तो फटाफट कमेंट करके आप लोग कल बताइएगा। और भूगोल का पिता किसे कहते हैं, भूगोल का पिता किसे कहते हैं और आधुनिक भूगोल का पिता किसे कहते हैं, ये दोनों प्रश्न का जवाब आप लोग कमेंट सेक्शन में जरूर दीजिएगा। जो लोग इस वीडियो को देख रहे हैं वो इसे लाइक और शेयर कर देंगे, सभी साथियों तक पहुंचा देंगे। ये पेड क्लास की क्लासेज आपकी स्टार्ट हो चुकी हैं, आप ऑनलाइन क्लास से जुड़ सकते हैं। नोट्स भी उपलब्ध हैं, जो नोट्स आपको होम डिलीवरी घर तक किए जाएंगे। तो इस साथ सभी साथियों का बहुत बहुत धन्यवाद। क्रमशः इसी के साथ हम लोग क्लासेज पढ़ते रहेंगे और कोई दिक्कत समस्या होगी कमेंट करके पूछ सकते हैं। बहुत बहुत धन्यवाद आप सभी साथी का। बेस्ट ऑफ लक। जय हिंद, जय भारत।